नमस्कार दोस्तों आप सबीक स्वागत है क्रेजी सीएंजे में एक और इको नहीं आ गई है मेरे पास मोडिफाई करने के लिए इसके जो इसलेंडर के स्टेंड है यह जाल हो गर सारे हटायने वाले हैं हटा रहे हैं और इसमें डबल सिलेंडर लगाना है वह बताएंगे है कि आज हुआ दो दो के अई अब इसके सारे भॉल्ट खोल दिया है और इसको में बहार निखाख Ao अब इसके सारे ब shirts कि यहालस भूल आ यहाँ से खोलना है इसको बहार निकलना है तिल्हाल मैं यह फिल्झाली कर दिया यह ऐसिदर बंत हो जाएगा उपर कर नहें अर अब जाल हटा दिया है अब इसको सिलेंडर बाहर निकालेंगे अब इसको मैं यह सीट के सारे बॉल्ट फोल रहा हूं अब देखवा रहे हैं इसका मैं फाइब लगा दी अब देखवा रहे हैं इसका मैं फाइब लगा दी तो इसको मैं फिरहाल खोल रहा हूं अब इसको सिलेंडर फिक्स होने वाला है कि मैं यह पर शुराख हो गए अलगा रहे हैं सो देख पार है मैं इसमें पाइब डाल दिया हूँ अब डबल सिलेंडर है भी लगा देगे दुस्रा सिलेंडर एनो कीलो का है एक 14 कीलो का है दोनों में गैस आएगी कि चोओदा के लेदे चोब्र किलो ऐसे शुलेंट कर देंगे इस्को किनेट कर देंगे छी फूइंट निचे से आई है टी के पाश धुसरा पाई पे हो गया इस शेलंडर से यहां पर कनेक्शन करेंगे एक इस शिट के नीचे आ गया है फ़ईनाली हमारे गार यह तयार हो गई है और देख इनेक्शन हो चुगा है और यहां से वाल कुला हुआ है वह भी वाल पुला पढ़ा है देख आ रहे हैं यह को है बीजिक्स मोटर अब चलेगे 300 किलो मेटर मैं यहां से दिखा दिया जहां पर भी बोल्ट लग गए है दो अगर आप लोगों कर मेरी वीडियो पसंद आ आए तो वीडियो को लाइक कर दे अगर चैनल पर नहीं होता है चैनल को सब्सक्राइब कर दे मैं हमें से इस वीडियो लेकर आते रहता हूँ